असलम वालेकूम वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आज की हमारी रेसिपी है अचार गोश्ट अब हमारी चैनल पर न्यू है तो सबसे पहले सबस्क्राइब करें ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें तो अचार गोश्ट की रेसिपी स्टार्ट करते हैं बिसम लाहर रुख्मान रहीं हमने यहां पर लिया है शान का अचार गोश्ट मसाला नो से दस अदद हरी मुर्शी ले अब एक प्याली में टू टी स्पुन शार मसाला दाले वन लेवन का जूस दाले अब इस मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर ले अच्छी तरीके से मिक्स कर ले मिक्स करने के बाद अब हरी मिर्ची को बीच में से कट करें और उसमें से बीच निकाल ले अब इसी तरीके से सब मिर्चियों के बीच निकाल ले अब जो शान मसाले का मिक्सर बनाया है वो मिर्चों के अंदर फिल कर ले जो मिर्चों के बाद बाद ग्याएं भाद प्रीके अंदर ले जए खिल के से अंदर बादिती तरीके से जाएं टो शान म्मिर्चा इच्ट निकाल ले जाकी धे मिर्चियों के अंदर फिलिंग हो गई है अब कुकिंग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कड़ाई में ऑईल डाले हमने आदा किलो गोश लिया है अब गोश को दो से तीन मिनिट तक बूल ले यहां तक के गोश का पानी खुश खोजाएं अब इसमें वन टी स्पून अदर क्लिस्टन का पेस्ट डाले अब जो बाकी शान मसाला बचाता वो इसमें डाल दे टूट टी स्पून कुटी भी लायर मिर्चे डाले वन टी स्पून पिसावा धनिया हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून पिसावा गरम मसाला खस्वेज अइका सॉल अब इन सब मसालों की अच्छी तरीके से बुनाई करें एक अदर छोटी सी प्यास को पेस्ट बनाके डाल दें अब एक अदर टिमाटर का भी पेस्ट बनाके डाल दें अब साबको मिक्स करें अब रची तरीके से बनाके अदरन अब अच्छे तरीके से बनाई करने के पाद हाफ कफ दई दाल दे दई दालने के पाद हलका सा भूल करने के लिए अपने हिसाब से पादने दाल दे अब बीस मिनट तर गोश को गलने के लिए चूड़ दें 20 उनिट बाद गोश्ट गल चुका है अब इसमें मसालक की फिलिंग वाली मिचे इसमें एड़ कर दे अब हलके आच पर 4-5 मिनिट तक पका ले आप देख सकते हैं अचार गोश्ट के साथ रेड़ी हो चुका है अब इसे सर्फ कर ले आप इसे नार या चपाती के साथ खा सकते हैं अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जबी करें और अगली वीडियो तक अला आफेज स्ट्रेंक्स पर वाचिंग और बेल आइकाउन को प्रेस करना मत खुलिएगा अबादी प्रेस कर दो भाचिंग और आपको हमारी प्रेस करना मत खुलिएगा झाला आपको हमारी प्रेस करना मत खुलिएगा